लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए टैक्स दाताओं के लिए यहार राहत भरी खबर है नवी मुंबई महानगर पालिका ने अबय योजना की समय सीमा को दो महिने के लिए और बढ़ा दिया है यानि नागरिक अब अपना बकाया टैक्स विशेश चूट के साथ 31 जैनवरी 2022 तक चुका सकेंगे पहले यह योजना एक अक्तोबर से 30 नवेंबर तक चालू की गई थी अनेमेमसी आयुकत अभिजित बांगर ने बताया कि कोरोना प्रिष्ट भूमी और आर्थिक तंगी को देखते हुए अबय योजना की समय सीमा बढ़ाने की मांग चल रही थी जिसे देखते हुए ये निर्ने लिया गया है देखे रिपॉट नवीम भई महनगर पालिका ने टैक्स दाताओं के लिए नई राहत दी है मनपा ने अभिजना को 30 नवेंबर से बढ़ा कर 31 जनवरी 2022 तक कर दिया है इससे पहले ये ये योजना एक अक्टूबर से 30 नवंबर तक चालू की गई थी जिसमें दो महिने की बढ़ोतरी कर दी गई है मनपा युकता भिजित बांगर ने बताया कि कोरोना के प्रिष्ट भूमी और आर्थिक तंगी को देखते हुए अभय योजना की समय सीमा बढ़ाने की मांग चल लही थी जिसे देखते हुए ये निर्णे लिया गया उन्होंने कहा कि अन्म्सी विविद माध्यमों से इस अंतिम मोहलत की जानकारी जनता तक पहुचाना चाहती है ताकि नागरिक विशेश रियायत के साथ इस अभय योजना का लाब उठा सके है बताना जरूरी है कि अभय योजना में संपत्तिकरों के मूल रकम पर लगने वाले दंडात्मक शुल्क पर 75 फिस्दी की छूट दी जा रही है तो यदि अब तक आपने अपना प्रापर्टी टेक्स नहीं भरा है तो महानगर पालिका की वेबसाइट www.nmmc.gov.in पर लॉग इन कर योजना का लाब उठा सकते हैं ब्यूरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया